प्रत्याशी जीत रहे थे उनको बाहर निकाला गया काउंटिंग सेंटर से।
जी जी,
बार बार डीएम साहब को फोन आ रहे थे। मैंने ये मांग की है कि चुनाव आयोग इसका निष्पक्षता से जांच करे।
सहारनपुर की GANGOH सीट से एक VIVAD सामने आया, जब भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार जीतकर बाहर निकले तो CONGRESS के जो प्रत्याशी थे उन्होंने ये आरोप लगाया कि कहीं ना कहीं मतगणना में जो है वो धांधली हुई है।
28वां, 29वां और 30वें राउंड पे 4 घंटे वेट कराकर काउंटिंग रोकी गई और धक्के से इलेक्शन हराने की कोशिश करी गई। मेरे सभी साथियों से, सहारनपुर की जिंदा दिल कौम से मेरी गुजारिश है कि आप सब लोग इकट्ठा होकर इत्तेहाद से, इत्तेफाक से हमारा साथ देने आज यहाँ पर आए, क्योंकि आज इलेक्शन हमें हराया गया है, कल धक्के से आपको हराया जाएगा। इस देश के अंदर लोकतंत्र खत्म हो रहा है। डीएम ने, एसएसपी ने और तमाम साथियों ने योगी सरकार के प्रेशर में आकर आपको इलेक्शन हराया है। ये इलेक्शन आप जीते हुए हैं और हम ये नाइंसाफी बर्दाश्त नहीं करेंगे, नहीं बर्दाश्त करेंगे हम ये नाइंसाफी। बस।
CONGRESS के प्रत्याशी के आरोप के साथ साथ PRYANKA GANDHI का ट्वीट भी सामने आ
हमारे प्रत्याशी जीत रहे थे उनको बाहर निकाला गया काउंटिंग सेंटर से।
जी जी,
बार बार डीएम साहब को फोन आ रहे थे। मैंने ये मांग की है कि चुनाव आयोग इसका निष्पक्षता से जांच करे।
हरियाणा मेरे साथ अहमद सलमान है, ये पूरी वारदात को बताएंगे, क्या कुछ हुआ था बताइए।
देखिए, 11 सीटों पे उपचुनाव हुआ था यूपी में। यूपी में सहारनपुर जिले में GANGOH सीट आती है, जहां नोमान मसूद, इमरान मसूद और मसूद परिवार जो वर्चस्व है सहारनपुर और पश्चिमी यूपी में, उस परिवार से नोमान मसूद आते हैं। नोमान मसूद वहां पर के चेयरमैन भी रह चुके गंगोह के। इस बार विधानसभा चुनाव में उनको टिकट मिला। उनके सामने कीरत सिंह थे बीजेपी के और समाजवादी पार्टी और बसपा भी वहां चुनाव लड़ रही थी। स्टार्टिंग में जो है नोमान मसूद आगे चल रहे थे, करीब आधी जो है मतगणना हो गई थी। मतगणना के अनुसार जो है नोमान मसूद आगे चल रहे थे। अचानक से जो है नोमान मसूद को बाहर निकाला गया। नोमान मसूद की तरफ से ये आरोप है कि उनको जो है बाहर निकाला गया, जहां मतगणना हो रही थी वहां से उन्हें बाहर भेज दिया गया और बाहर निकाल दिया गया। उसके बाद जो है डीएम के पास फ़ोन आए हैं, करीब 5 फ़ोन, ये नोमान मसूद का जो है आरोप है। और जैसे ये फ़ोन आते हैं उसके बाद उनका ये भी आरोप है कि मंत्री के, एक बड़े मंत्री के कहने पे ये सब कुछ होता है और जो जीता हुआ चुनाव होता है वो बीजेपी के खाते में दे दिया जाता है कि जहां नोमान मसूद आगे चल रहे हैं, फिर उसके बाद जो है नोमान मसूद को हारा हुआ दिखा दिया जाता है। इसके बाद नोमान मसूद के समर्थक हैं वो हल्ला गुल्ला शुरू कर देते हैं, प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर देते हैं और एक जो है तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। नोमान मसूद के भाई इमरान मसूद, वहाँ के जिला अध्यक्ष और सभी जो है CONGRESS के नेता कार्यकर्ता प्रशासन के खिलाफ और वहाँ पे जो है सरकार के खिलाफ, मौजूदा सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हैं। इसके बाद जो है प्रियंका गांधी वाड्रा की एंट्री होती है। प्रियंका गांधी वाड्रा ने जो है ट्वीट किया और उन्होंने ट्वीट में लिखा, मैं यहाँ पढ़ के बताता हूँ आपको। भाजपा इतने अहंकार में है कि GANGOH में हमारे जीतते हुए प्रत्याशी को काउंटिंग सेंटर से निकालकर उनका मंत्री जनता का निर्णय बदलने के प्रयास में है। मतलब उनका ये कहना है कि भाजपा इतने अहंकार में है कि GANGOH में हमारा जो काउंटिंग सेंटर से जो है हमारे प्रत्याशी को निकाल दिया गया और उन्होंने मंत्री, उन्होंने नाम नहीं लिया और यहाँ पे जो है योगी सरकार में मंत्री उनके ऊपर जो है निशाना साधा। उनका मंत्री जनता का निर्णय बदलने के प्रयास में है। डीएम को 5-5 बार फोन कर लीड कम करवाने के आदेश आ रहे थे। यह लोकतंत्र के लिए सरासर अपमान है। यह प्रियंका गांधी वाड्रा का जो है ट्वीट है। इसके बाद प्रियंका गांधी वाड्रा जो है मीडिया से मुखातिब हुई और उन्होंने इस पे जो है बात रखी और उन्होंने कहा कि ये हमारे प्रत्याशी के साथ गलत हुआ है और हम जो है निर्वाचन आयोग से इस मामले में जो है निष्पक्षता की जांच की मांग करेंगे और इस पूरे मामले को जांच।
क्या इसमें जांच की कोई अब मतलब शुरुआत हो चुकी है? कुछ इस तरीके का ट्वीट कुछ आया किसी का?
अभी जो है निर्वाचन आयोग की तरफ से इस तरीके का कोई ट्वीट और इस तरीके की कोई भी जो है खबर नहीं आई है कि इस पे जांच वगैरह। प्रियंका गांधी और जो है CONGRESS का कहना है कि ये जो है इसमें जो हमारे साथ फर्जीवाड़ा हुआ है, हमारे साथ धांधली हुई है, तो इसको देखना होगा कि आगे जो है ये कहाँ तक जाता है।
तो CONGRESS के प्रत्याशी का ये आरोप था कि कहीं ना कहीं जो धांधली हुई है और वो जीतते हुए आ रहे थे, लेकिन लास्ट की जो काउंटिंग यानी अंतिम चरण की जो काउंटिंग होती है वहां आकर उन्हें मात दे दी गई और ये सब अधिकारी के कहने पर हुआ और उन्हें बाहर निकाल दिया गया। इस तरीके के आरोप उन्होंने लगाए हैं।
अच्छा, मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि बार बार जो है ये ईवीएम को लेके आरोप लगते रहते हैं और ईवीएम को लेके सवाल उठते रहते हैं।
जी।
हमने महाराष्ट्र में भी देखा, हरियाणा का भी आज जो है इलेक्शन का रिजल्ट आया और भी जो है बहुत से जो है प्रदेशों में उपचुनाव का आया, यहाँ तक कि यूपी में भी आया। मगर ये पहला मामला है जिसमें इस तरीके की जो है खबर सामने आई है, इस तरीके की बात सामने आई है। और ये बात मीडिया में जब इसलिए बढ़ गई क्योंकि प्रियंका गांधी वाड्रा का इस पर ट्वीट आया और उन्होंने मीडिया से बात की, तो ये जो है नेशनल मीडिया में ये बड़ा मुद्दा बन गया आज का।
तो मुद्दा बड़ा बन चुका है, लेकिन हम उम्मीद ये करेंगे कि अगर ऐसा कुछ हुआ है तो इस पर जांच होनी चाहिए और कम से कम जो आरोप लग रहे हैं, जो संदेह के घेरे में चीज़ें आ रही हैं, उस संदेह को निपटाने के लिए चुनाव आयोग इस पर जांच जरूर बिठा ले और जो भी तथ्य हों वो सामने निकल कर आएँ। इस तरह की खबरों को देखने के लिए AR news India को आप सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहिए। शुक्रिया।